ओम श्री कुष्ण पर्मात्वने नमाहा श्रीमत भागवत कथा दृष्टान्त अने रास्या नारत जीये चित्रकेतु ने समझावया पछी चित्रकेतु राजाये तपस्चरिया करी और भगवान नाम न जब करया आथी तेने भगवान न दर्शन थाया येना सर्व पापो क्षय पाम्या चित्रकेतु महायोगी और महान सिद्ध थयो भगवान ने तेने पोतानो पार्षत बनावयो एक दिवस ते आकाशमा विहार करतो हतो फर्तो फर्तो ती कैलास थाहमा आवयो जोयू तो शिवजीनी गोदमा पार्वती जी बेठांचे तेने आ प्रमाने बेठेला जोय चित्रकेतु ना मनमा कुभाव जागयो विशाई वासना माती तो चित्रकेतु नो जन्म थाई चे प्रत्येक स्त्री पूरुस्त ने नर नारायन रूपे जूए तो वासना न थाई चित्रकेतु संसारी भाव थी शिवपार्वती ने जूए चे आ चरित्र उपर थी लागे चे केवल सगुणोंनो साक्षात कार करे तेथी मन शुद्धततु नथी साक्षात कार थी मननी चंचलता जती नथी अर्जुन परमात्माना सगुण सरुपमा प्रेम करे चे पन निर्गुण नो अनुभव करतो नखी तेथी अर्जुन ने विशात थेव चे सगुण नो प्रेम औने निर्गुण नो अनुभव साथे थवा जोई है निर्गुण नो अनुभव औने सगुण नो प्रेम थाए त्यारे मायानो बंदन तूटे चे शीव पार्वती ने लोकिक द्रस्टी थी काम भाव थी के जोवाला गयो। आजे आ प्रमाने बेश्वानू कारण होतु। एकवार काम देवे फरी थी शीव जी साथे युद्ध करवानी इच्छा बतावी। शीव जी एकवार मेतने बाड़यो छे। तारी इस्तरी रडती हती। येटे राखोडा मां थी मेतने जीवतो करेलो। ते तू बुली गयो अचो भाई। काम देव बूल्यो, समाधीमां बेसीने मने बाड़यो ते मां शूँ आश्चरियो। ते वकते तमें समाधीमां अतिसावधान हता। समाधीमां रहीने कोई पन जीव मने हरावी शके। कामें कहूं के मारा मनमां वस्वासो रही गयो छे। तमें पार्वती जीने आलंग्यन आपों अने हूं बाण मारूं। तेम छक्ता आप निर्विकार रहो तो आप महान देव गणाव। तमने विकार आवे तो हूं माधेव। बोलो स्रिव जी छे सम्मत। स्रिव जी तो सम्मत थाया। पार्वती जीने आलंग्यन आपी अर्द नारी नटेश्वर बन्याचे। कामे घणा प्रेक्तनों कर्या पन सफलता मली नही। शंकर निर्विकार रहा चे। शीवनु स्मरण करे तेने काम त्रास आपी शक्तो नथी। तो बड़ी स्रिव जी ने सुकाम त्रास आपे। जे काम नो मार खातो नथी। ए जीव पन स्रिव छे। काम देवे बान फेंकी दीदू। छेव टे तेने स्रिव जी ने सरने आववू पडिय। भक्ति मां ग्नान वैराक्यनों साथ न होई तो भक्तपन बूल करे छे। चित्र के तुँ भक्त छे। पन तेनी भक्ति ने ग्नान नों साथ न थी। तेथी ते स्रिव जी नी निंदा करे छे। ग्नान मां भक्ति नी जरूर छे औने भक्ति मां ग्नान वैराक्यनी जरूर छे। ग्नान नी थी अहंता मरे छे। भक्ति थी ममता मरे छे। ग्नानी जो भक्त न होई तो तेनू पतन थाए। भक्त जो ग्नानी नहीं होई तो तेनू पतन थाशे। भक्तिमा अग्नाननों साथ अशे तो अतिशय ये सुख आउशे तो पण ए भक्ति छोडशे नहीं शिव पार्वती निर्विकार हता पन जोना अर्मी आखमा विकार हतो कोईने लवकिक भावती जोशो तो पची मनमा विकार आउशे संसार ना चित्र ने भगवत भावती जोवाना रहेचे जे लवकिक भावती संसार ने जोवेचे एनी चित्त वृत्ती चन्चल थायचे तेना मनमा पाप आवेचे तेनी वृत्ती बहिर्मुक थायचे त्रास आपनारी बहिर्मुक व्रुत्ती ए व्रुत्रा सूर छे, तेने ग्नान ना व्रज्यती कापी नाखवानू रहे छे श्रीव पार्वती ने आ प्रमाने लौकिक भावती जोता चित्र केतों नो पतन धैयू छे आ सामली श्रीव जीने काई बुरू न लागियू चेने माथे गंगा अग्नान गंगा होई तेने निंदा पण असर करती न थी पार्वती जी आ सहन न थयू चित्र केतों ने शाप आपयो उद्धत असूर योनी माँ तारो चन मताओ जगतना स्तरीपुरूशों ने काम भाव थी जोवे ते राक्षस थाई छे तेती माताजी ये शाप आपयो तु राक्षस थाशे चित्र केतों ये माताजीने क्षमा मागियेक देविय कयू बिजा जन्म मातने अनन्य भक्ती प्राप्त थशे औने तारो उद्धार थशे पार्वती जीए शाप आपयो तेथी चित्रकुत्र रुत्रासूर तरीके जन्मे हो मन चित्रकेतू शुबकल्पनाओ करे तो अंटे सुखी थाए और दुष्टकल्पनाओ करे तो दुखी थाए नारद अंगिरा जवा संतो ना समागम्ती मन उर्द्वगामी बने छे हरी ही ओ हुआ है अजय कर दो दो कर दो कर दो दो